पनोर्मा ग्रुप जो सोचता है वो करता है आपके अपने सपनों का आशियाना सब्सक्राइब करने पहुंच रहा हैं अपनी प्रतिक्रिया दे रहें लेकिनिंस सब के बीच भुजपूरी प्रतिक्रियां सामने आई है पूरे मामले में पवनसिंघ का गुसा फूटा है और इस मामले को लेकर उन्होंने अपने शोशल मीडिया पर भी पोस्ट किया है अपने शोशल मीडिया पोस्ट पर पवन सिंग लिखते हैं काराकाट लोगसभाश शेत्र के नभी नगर की हमारी बिटिया के साथ जो दिल दहलाने वाली घटना हुई उसे सुन कर मैं बहुत आहत हूँ जिला प्रशासन से अनुरोध करता हूँ कि जो भी अपराधी हो उसे जल से जल्द कड़ी सजा दी जाए जिससे पीडित परिवार और हमारी बिटिया को इनसाफ मिले पवन सिंग ने सोशल मीडिया पर ये पोस्ट किया है पूरे घटना को लेकर दुख व्यक्त किया है साथी साथ बड़ी मांग की है और अंगाबाद में हुई घटना को लेकर पीड़ता और उसके परिवार को नयाय दिलाने की मांग की है जैसा कि आप जानते हैं पवन सिंग इस बार काराकाट से चुनावी मैदान में भी थे काफी जोर शोर से उन्होंने अपना प्रचार किया था भोशपूरी के अन्य सुपर स्टार भी जो थे वो भी पवन सिंग के लिए लगातार प्रचार कर रहे थे लेकिन चार जून को जिस दिन परिनाम सामने आए पवन सिंग को हार का सामना करना पड़ा साथ ही साथ आपको बता दें की महागटबंधन की उमीदवार की वहां से जीत हुई एंडिये के उमीदवार उपेंद्र कुश्वाहा भी वहां से हार गए और पवन सिंग के कारन कहीं न कहीं जो पूरा शहाबाद था पूरे शहाबाद की जो सीटे हैं वो एंडिये के हाथ से निकल गई थी लेकिन इस पूरे मुद्दे को लेकर अब एक बार फिर से पवन सिंग सामने आये हैं कारकाट के कारकाट लोग सभाज सीट को लेकर उन्होंने ये पोस्ट किया है और अंगाबाद के नभी नबर का ये पूरा घटना है जिसको लेकर सियासत जम कर हो रही है विपक्ष एंडिये की सरकार पर सवाल खरे कर रही है लगतार ये पूछा जा रहा है कि ये लोग जंगल राज की बात करते थे तो क्या ये मंगल राज है तो वहीं बिहार सरकार के मंत्री नीरज बबनु हो उन्हें उन्हें भी कहा है कि कड़ी से कड़ी कारवाई की जाए लवली आनन ने भी अपने पिर्व सांसद आनन महंद अपने बेटे चेतन आनन के साथ ही पीड़ता के परिवार से मुलकात किया था और उन्होंने भी कड़ी से करी कारवाई कराने की बात कही थी साथी अब पावर स्टार पवन सिंग जो की काराकार्ट से वैसे तो चुनाव हार चुके हैं लेकिन इस मुद्दे को लेकर उन्होंने आवाज बुलंद की है उनका गुसा फूटा है साथी साथ शोशल मीडिया पर उन्होंने पोस्ट किया है अपने पोस्ट में उन्हों ने दुख व्यक्त किया है पूरे घटना को लेकर और पीड़ता और उसके परिवार को जल से जल्द नयाय दिलाने की मांग की है लगतार इस मामले को लेकर सभी लोग नयाय की मांग कर रहे हैं इस मामले में क्या कुछ हुआ जानकारी निकल कर साम भूले धन्यवाद